Good morning dear students. इस क्लास के तहत क्लास इलेवेंथ के विद्यार्थी जो आपकी फर्स्ट लेसन Poem थी उसमें कुछ क्वेश्चन आंसर आप लोगों को यहाँ पर हम सॉल्व करवाने चल रहे हैं। उन प्रश्न उत्तर को आप समझिए। Poem आप अपने सामने बुक खोल के रखेंगे, उसके बाद क्वेश्चंस पढ़िए, क्वेश्चन पढ़ने के बाद उसका उत्तर लिखिए। ठीक, Poem आप लोगों को समझाई जा चुकी है, सेंट्रल आइडिया भी उसकी बताई गई है। सेंट्रल आइडिया हम लिख के भेज दे भी देंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में सेंट्रल आइडिया पाँच नंबर का आएगा। तो इसको यहाँ पर अब आप समझिए अच्छे तरीके से पहले कि what does the word cardboard denotes in the poem, why has this word been used. अब देखिए यहाँ पर आ रहा है कि कार्डबोर्ड क्या है, ठीक, और इसका इस शब्द का प्रयोग क्यों किया गया है। कार्डबोर्ड आपको बताया गया था, मतलब यहाँ पर कार्डबोर्ड का मतलब ही ये फोटोग्राफ था जिसमें मतलब वो फ्रेमिंग किया रहता है, ठीक, उसी को हम कार्डबोर्ड कहते हैं। देखिए लिखा है the word cardboard in the poem denotes a photo frame. अब समझ में आया फोटो फ्रेम आपको, containing an old picture of poor mother and her two cousins, मतलब बेचारी माँ और उसकी कजिन्स, मतलब दो गर्ल कजिन की बात किया गया था, ठीक है। The cardboard is hung over the wall. देखिए हैंग हंग हंग होता है, ठीक है, हैंग हैंग्ड हैंग्ड दोनों अलग अलग है, समझ लीजिए। अगर हंग का मतलब लटकाना और हैंग्ड का मतलब किसी को फांसी पर लटकाना होता है, दोनों का अलग अलग अर्थ होता है। Over the wall and seeing it the poor the poet लिखा गया, and seeing it the poet harked back in the past memories. जो कवित्री हैं वो कहां पर अपनी पुरानी यादों में खोने लगती थी। अब समझ में आया? तो अब आप लोगों का पहला क्वेश्चन है कि कार्डबोर्ड क्या है। अब कार्डबोर्ड मतलब क्या हो गया, एक फ्रेम है जिसमें कोई पिक्चर तस्वीर क्या की जाती है, लगाई जाती है। ओके, तो इसको आपको समझना है। अगला देखिए यहीं पर क्वेश्चन लिखा गया, what has the camera captured. कैमरे ने क्या कैद किया, कैमरे में कैमरे ने कैद क्या किया था कि दो लड़कियां, पोएटेस की जो मदर है उसके हाथ को पकड़े हुए, एक लेफ्ट को एक राइट को, और उसकी माँ बीच में है और पानी में छपछपी कर रही थी। अब देखिए यहाँ पर लिखा गया the camera has captured a memorable past picture of poetess mother with her two cousins.
in that picture. बताया गया उस पिक्चर में दो लोगों थी, दो लोगों थी, मतलब तीन थी, मदर थी और उनकी कजिन थी। The mother was enjoying a sea holding and the photograph was clicked by the mother's uncle, expressing the smiling faces of all three on the seashore. जो फोटोग्राफ खींची गई थी वो मदर के अंकल के द्वारा खींची गई थी। समझ में आया? इसका मतलब पोएटेस के वो नाना हो गए, ध्यान रखिएगा। अब क्लियर हुआ यहाँ पर दो क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what has not changed over the years, does this suggest something to you? क्या समझाता है, कौन सी ऐसी चीज है जो सालों से परिवर्तित नहीं हुई थी? Question number third, according to the poem the sea has not changed over the years. जो समुद्र है वो सालों साल उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ था, वो, वो ऐसे ही था। The sea is natural and did not change a little bit over the years. मतलब उसमें थोड़ा भी परिवर्तन नहीं हुआ था सालों बीतने के बावजूद भी। The sea's presence is everlasting. जो समुद्र की स्थिति है ना वो कभी भी समाप्त नहीं होने वाली है। And in a long span of time, और इतने अवधि के बाद भी ट्रांजिएंट मैन मतलब एक नश्वर आदमी, एंड अदर ऑब्जेक्ट्स अन्य वस्तुएँ आर मॉर्टल्स, सब क्या हैं? नश्वर हैं। इमॉर्टल गॉड है, समझ लीजिएगा। मॉर्टल कौन? आदमी है। Whereas the sea is immortal, जबकि जो ये ओशियन है, समुद्र है, वो क्या है? इमॉर्टल है। तो यहाँ पर एंटोनिम सिनोनिम भी आप लोग लर्न कर लिया करिए जो बीच में बताया गया, ठीक, इसको ध्यान में रखिएगा। जैसे अब कार्डबोर्ड बताया गया, ए फोटोग्राफी आप उसका सिनोनिम के रूप में लिख सकते हैं, मॉर्टल का आप बता लिख सकते हैं क्या, इमॉर्टल। तो ऐसी सिनोनिम से एंटोनिम लर्न करने का तरीका होता है। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम जाते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए लिखा गया है, the poet's mother laughed at the snapshot, what did this laugh indicate. जो Poem पोएट से पोएटेस की मदर है वो हंसती है किस पे? उस फोटोग्राफ पर, स्नैपशॉट पर। तो ये क्या इंडिकेट करता है? देखिए लिखा गया, at the time of the snapping of the photograph poetess mother was a young girl of twelve, मतलब बारह साल की लड़की थी। She was enjoying the sea holiday with her two cousins and laughing at the seashore because it was her childhood. ये बचपना को प्रदर्शित करता था। And she was absolutely free from worldly tension and worries.
मतलब उन्हें कोई परेशानी नहीं थी। ये जो सांसारिक मतलब बंधन है ना, सांसारिक जो चिंताएं हैं उससे मुक्त हैं, मतलब मुक्तता की स्थिति को दिखाया गया जब वो 12 साल की लड़की थी और समुद्र के किनारे क्या कर रही थी, खेल रही थी। ओके, अब इसको, इस क्वेश्चन को आप लोग नोट कर लेंगे। Question number 4। Question number 5 पर हम चलते हैं। देखिए लिखा गया है, what is the meaning of the little both weary with a laboured easy of loss. अब देखिए एक वर्ड दे दिया गया, इसकी मीनिंग पूछ लिया आपसे, मतलब एक्सप्लेनेशन एक छोटे से वर्ड का, जैसे सूक्ति लिखते हैं ना, किसमें, प्रोज में, मतलब हिंदी में, वही चीज है यहाँ पे लिखा गया। लिखा है both weary with the laboured easy of loss, means इसका मतलब है that the poet and her mother, ठीक। अब यहाँ पर पोएट बार बार लिखा गया, पोएटेस हो गया यहाँ पर, चूंकि लेखिका के बारे में लिखा गया, and her mother both were into their past, दोनों कहां पर चले जाती हैं, अपने पास्ट में चले जाती हैं। But those days were tension free, लेकिन जो ये दिन थे ना चिंता से मुक्त थे। फॉर बोथ ऑफ देम, दोनों के लिए। इन द फोटोग्राफ, फोटोग्राफ में the poetess mother seemed very happy, कवित्री की माँ बहुत खुश प्रतीत होती हैं, एंड फ्री फ्रॉम वरीज, और परेशानियों से मुक्त दिखती हैं। वेयर is, जबकि the poet warn the loss of her mother, ठीक, both lost as the time would not return, मतलब इसका मतलब हो जाता है कि जो समय बीत जाता है वो वापस नहीं आता। तो ये क्वेश्चन नंबर 5 था आपका। तो अब यहाँ पर आपको 5 क्वेश्चंस बताए गए। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 6। देखिए ऊपर हिंदी लिखी गई, इसको आप लोग पढ़ लेंगे। अब हम लोग क्वेश्चन 4 पर जिक्र करते हैं। लिखा गया है what does this circumstances refer to, मतलब जो ये घटनाक्रम है ये किस चीज को संदर्भित करता है। देखिए the circumstances refer to the absence of poetess mother, ये बताता है कि अब कवयित्री की मां नहीं है। सीइंग द ओल्ड फोटोग्राफ, उस पुरानी पिक्चर को देख करके the poetess becomes sad and her mother was no more in the no more than, दुखी होती हैं और उनकी माँ इस समय नहीं होती, मतलब थी। But she had sweet memories of her mother, लेकिन उसके पास उसकी माँ की पुरानी मतलब जो मधुर यादें हैं वो हैं। In her memories which teased her again and again, जो उसे बार बार चिढ़ाती हैं।
एट दैट टाइम, उस समय, the poetess had nothing to say, कवित्री के पास कुछ कहने के लिए नहीं है। And surrounded by the silence in the circumstances, और वह पूरी तरह से उस घटनाक्रम से क्या है, घिरी हुई हैं। आगे समझ नहीं? अब इसको आप लोग इस दूसरे क्वेश्चन मतलब छठे क्वेश्चन को भी नोट कर लेंगे। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पर लास्ट क्वेश्चन है जो एनसीईआरटी से रिलेटेड है, आप लोग इसको पढ़ेंगे। लिखा है द थ्री स्टेंजा, मतलब तीन स्टेंजा, डिपिक्ट थ्री डिफरेंट फेजेस, मतलब तीन अलग अलग अवस्थाओं का जिक्र करता है। व्हाट आर दे, ये तीनों अवस्थाएं क्या हैं? सेवन स्टेजेस आपको बताए थे विलियम शेक्सपियर, वो एज की अवस्था, यहाँ पर फोटोग्राफ की तीन अवस्थाओं के बारे में जिक्र किया गया था। Three stanza which depicts three phase, three phase were, जो तीनों फेजों को दर्शाया गया वो क्या थे? फर्स्टली पहला, poetess mother was a young girl of twelve with a feeling of childhood. पहले में जब पोएटेस की मदर नवयुवक थी, जब उनमें बचपना था, उसकी फीलिंग को दर्शाया गया। She was enjoying her holiday, वो अपने मतलब जो छुट्टियां हैं उसमें आनंद लेती हैं। At the beach with her cousins, समुद्र के किनारे अपनी भतीजियों के साथ, Dolly and Betty. Okay, in the second phase, दूसरे फेज में poetess mother smiled at her own photograph when she was married woman, अपनी फोटो को देख करके वो खुद हंसती हैं जब क्या हो जाती हैं, मैरिड हो जाती, मतलब बंधन में बंध जाती। And in the third phase, और तीसरी अवस्था में poetess feeling for her mother can be seen as she had lost her mother. यद्यपि वो अपनी माँ को खो चुकी थी, लेकिन फिर भी उस फोटोग्राफ में वो अपनी माँ को देख सकती थी, मतलब उनको रिमेम्बर कर सकती थी, याद कर सकती थी। This phase is very painful, और ये जो तीसरा फेज है बहुत दर्द भरा है। As the poet has lost her mother as she was dead, जैसे कि पोएट बहुत दुखी है किसके, अपनी माँ को खो करके, जैसे कि वो क्या हो चुकी हैं, मर चुकी हैं। यहाँ बार बार एक चीज में आपको कंफ्यूजन हम क्रिएट कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, पोएट और पोएटेस। तो हर जगह पर आप जैसे किताब में पोएट लिखा गया आप उसको हटा करके पोएटेस लिख लीजिएगा, ठीक, तो आपका आंसर सही रहेगा। सीधे सीधे कवयित्री आएगा, ये लिखिए, लिखा भी है कवयित्री, ठीक है, तो उसको आप लोग वो करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये चैप्टर क्या होता है, कंप्लीट होता है। आप लोग वर्ड मीनिंग नोट कर लेंगे, इन सभी प्रश्नों का उत्तर नोट कर लेंगे, सेंट्रल आइडिया भी आपको भेजेंगे। Thank you for this class.